हमने कई सालों में देखा कि सीएम बदले, लेकिन कभी सिस्टम नहीं बदला। पहले ऐसे सीएम जिनकी वजह से सिस्टम बदला, जिन्हें कहा जाता है टेक्नो सीएम मनोहर लाल। आज हमारे साथ सीएम मनोहर लाल जो है वो जुड़े हैं। नमस्कार sir, over to you sir. मैं चाहूँगी कि आप हमारे आज के युवाओं को संबोधित करें।
धन्यवाद, धन्यवाद। आज का दिन मेरे लिए इसलिए भी खास है कि जब भी मैं अपने युवा साथियों से, चाहे पूर्व में करता रहा हूं चाहे आज कर रहा हूं, एक ऊर्जा का प्राप्त करने का मेरे लिए दिन होता है। जैसे कि युवा में ऊर्जा होती है, उसी प्रकार आपसे बातचीत करके भी वैसा ही मन में एक विचार आता है, वैसा ही एक जिसको कहना चाहिए कि ऊर्जा का भाव ये मन में जागृत होता है। तो इस दिन को मैं एक विशेष दिन के रूप में ऐसा मैं मानता हूँ। युवा शब्द को यदि हम उसको स्पेलिंग उसका उलट कर दें हिंदी में, तो ये वायु बनता है। वायु यानी हवा, और हवा के जैसे अलग-अलग प्रकार होते हैं। हवा यदि मध्यम थोड़ा धीमे चलती है तो बयार बनती है, और अगर वायु थोड़ा सा गति पकड़ती है तो उसमें ऊर्जा आती है। तो वायु ऊर्जा का भी एक पैमाना होता है, और अगर कहीं बहुत अधिक गति से वायु चलने लग जाए तो अंधड़ बन जाता है, और जब अंधड़ बनता है तो वो अपने आप में विध्वंस भी करता है। तो इसलिए चाहे उसकी दिशा है चाहे दशा है, ये युवा की दिशा और दशा ये अपने आप में मान के चलना चाहिए कि युवा की ठीक होनी चाहिए।
आज का ये जो कार्यक्रम है, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले आज की स्टूडेंट सिमरप्रीत कौर को बुलाना चाहूँगी। उनका आज का पहला सवाल मनोहर सर के लिए। Over to you Simarpreet.
नमस्कार सर, मेरा नाम सिमरप्रीत कौर है, मैं अंबाला हरियाणा से बिलोंग करती हूँ। सर, मेरा सवाल आपसे नशे को लेकर है। सर, युवाओं में नशा बढ़ता जा रहा है। हालाँकि हरियाणा सरकार ने पहले भी कई प्रयास किए हैं नशे को कम करने के लिए, पर कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि नशे को कम करने के लिए और प्रयासों की जरूरत है। तो सर, आपका इसके बारे में क्या कहना है?
बहुत ही गंभीर ये प्रश्न सिमरप्रीत कौर बहन ने उठाया है और हम सब लोग इससे बड़े चिंतित हैं। हम जनता को या खास करके युवा वर्ग को जितना इन बातों के प्रति, यानी इन बातों के प्रति उनको अवेयर करना पड़ेगा, अवेयरनेस कैंपेन चलाने पड़ेंगे। तो अवेयरनेस कैंपेन चला करके उनको ठीक किया जा सकता है। इनके लिए जगह-जगह हमने जो सेंटर्स बनाए हैं हॉस्पिटल के साथ जोड़ करके, जो एंटी एडिक्शन सेंटर्स, तो उन सेंटर्स पर जो कोई इस प्रकार का प्रभावी व्यक्ति होता है वहां पर उनको जा करके कुछ दिन रखा जाता है, उनको धीरे-धीरे वो कैसे छोड़े उसके अपने सिस्टम्स वो काम कर रहे हैं। तो हर फ्रंट पर इसकी लड़ाई लड़ने के लिए हरियाणा सरकार काम कर रही है। आपसे भी अपील है कि आप अपने ऐसे युवा साथी जो इस संकट में घिर गए हैं और कई बार ये आदत लग जाती है, एडिक्ट हो जाता है व्यक्ति, तो एडिक्शन के बाद उनको छुड़ाने के लिए हर प्रकार के मेथड जो सुझाए जा सकते हैं उनको सुझाने चाहिए, उनको वहां सेंटर्स तक पहुंचाना चाहिए और अपने व्यक्तिगत संबंधों का भी इसमें उपयोग करना चाहिए ताकि हमारी युवा पीढ़ी वो ठीक दिशा में आगे बढ़े, इस कुचक्र में न फंसे, ऐसा मेरा आप लोगों से अपील है।
पल्लवी शर्मा प्लीज आए और अपना सवाल मनोहर सर से पूछें।
नमस्कार सर, मैं मैं यमुनानगर की रहने वाली हूँ।
जी नमस्कार पल्लवी जी।
मेरा आपसे एक ही प्रश्न है, जैसा कि आप जानते हैं हरियाणा को जाति आधार पर बांटने का कई बार प्रयास हुआ है। वैसे तो यह समाज का कार्य है आपसी भाईचारा बनाए रखना, पर आपने हमेशा आगे बढ़कर इस बड़ी जिम्मेदारी से इस दिशा में कई कार्य किए हैं। तो हम ये जानना चाहेंगे कि आपने क्या किया और आप आगे क्या कर, करना चाहते हैं इन प्रयासों को रोकने के लिए।
2014 में जब मैंने करनाल से चुनाव लड़ा तो एक नारा मेरे मन में आया कि इसी समस्या को हल करना है। मैंने वो नारा दिया था, हरियाणा एक हरियाणवी एक। हरियाणा एक हरियाणवी एक का अर्थ ही है कि हम सब हरियाणा के लोग हैं और हमको हरियाणवी बनकर के रहना है, जातिवादी बनकर के नहीं। हमने जाति से ऊपर उठ करके और एक प्रकार का हमारे यहाँ व्यवस्थाएं सारी खड़ी की हैं, जातिगत भेदभाव खत्म किया, चाहे नौकरियां हैं चाहे ट्रांसफर्स हैं, हम तो पार्टियों का भेदभाव भी नहीं रखते। आखिर जनता ने सरकार बनाई है तो जनता जब सरकार बनाती है इसका मतलब सरकार बनने के बाद हम सारी जनता के हैं। किसी ने हमारा विधायक चुन के भेजा हो न भेजा हो, मेरे लिए पूरा हरियाणा एक है, हरियाणवी एक है। तो इस हरियाणा एक हरियाणवी एक के नारे पर आज भी मैं उसी प्रकार से चल रहा हूं जिससे मैं पहले चलता था।